नमस्कार दोस्तों, मैं Ajay Gupta एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel level study पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके लिए लेके आया हूं हिंदी के सबसे बेहतरीन टॉपिकों में से एक, वो है वर्णमाला। गाइस मैं आपको बता दूं, इस टॉपिक में मैं आपको वर्णमाला के स्वरों के बारे में बताऊंगा, जिसमें चार पार्ट हैं और एक एक पार्ट जिसमें ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर, अगला पार्ट अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर, अगला पार्ट संवृत, अर्धसंवृत, विवृत, अर्धविवृत और अगला पार्ट वर्तुल, अवर्तुल और अर्धवर्तुल के बारे में बताने वाला हूं। गाइस ये पार्ट फर्स्ट है जिसमें मैं आपको सिर्फ और सिर्फ स्वरों के बारे में बताऊंगा और नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको व्यंजन के बारे में बताऊंगा। तो गाइस प्लीज ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है आने वाले सभी चकबंदी, लेखपाल, यूपीपी, यूपी ट्रिपल एस के जितने भी जिसमें हिंदी पूछी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग और ट्रिकी वीडियो हर दूसरे अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं क्या होता है वर्णमाला। अगर आपसे कोई पूछेगा कि वर्णमाला क्या होता है तो आपका आंसर होगा वर्णों के सुव्यवस्थित समूह को बोलते हैं वर्णमाला। ओके, मतलब वर्णों के सुव्यवस्थित समूह को बोलते हैं वर्णमाला। अब हम लोग वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया है, एक है स्वर और दूसरा है व्यंजन। तो इस टॉपिक में, इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम लोग स्वरों के बारे में बात करेंगे। अब स्वर पे पहला क्वेश्चन बनता क्या है, स्वर होते कितने हैं? स्वर होते हैं ग्यारह। ओके, आपसे कोई पूछे कि स्वर कितने होते हैं तो आपका आंसर होगा स्वर होते हैं ग्यारह। जब तक कि आपसे कुल स्वर ना कहे, कुल स्वर ना कहे तब तक आप ग्यारह ही लगाओगे। और जब आपसे कह दे कुल स्वर कितने होते हैं तो आपका आंसर हो जाएगा कुल स्वर होते हैं तेरह। अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो ये हो गए स्वर हो गए ग्यारह और आपसे अगर कुल स्वर पूछेगा तो वो होते हैं तेरह। और वर्णमाला वर्णों के सुव्यवस्थित समूह को बोलते हैं वर्णमाला। तो गाइस सबसे पहले अब हम लोग स्वर के एक एक पार्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो पहले तो स्वर लिख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। तो स्वर छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री से ऋषि, ए से एड़ी, ए से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत। तो ये देखिए one two three four five six seven eight nine ten eleven, यानी कि स्वर होते कितने हैं तो आपका आंसर होगा ग्यारह स्वर होते हैं। अब स्वर का पहला पार्ट पढ़ते हैं। पहले पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूं ह्रस्व स्वर के बारे में।
ह्रस्व स्वर होते क्या है पहले तो ये जान लीजिए। ह्रस्व स्वर वो स्वर होते हैं जो थोड़े से समय में बोले जाएं, जिनका, जिनको बोलने में बहुत कम समय लगे उनको बोलते हैं स्वर के स्वर, ह्रस्व स्वर। आपको डेफिनेशन रटने की कोई जरूरत नहीं, कोई आप बीटीसी वगैरह नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ और सिर्फ कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो। लेकिन अगर कोई बीटीसी की तैयारी कर रहा है तो वो इसकी परिभाषा सीख सकता है। जिन स्वरों को बोलने में बहुत कम समय लगता है उनको बोलते हैं ह्रस्व स्वर। तो ह्रस्व स्वर के अंतर्गत आता है छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और ऋषि ऋषि। आप बोल के देखिए, अ ई उ री, मतलब खत्म, अ ई उ री, इतना टाइम लगा और ये हो गए ह्रस्व स्वर। अब हम लोग बात कर लेते हैं दीर्घ स्वर के बारे में। दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, तो जिन स्वरों को बोलने में ज्यादा समय लगे उसको बोलते हैं क्या, दीर्घ स्वर। अब इसमें क्या क्या आता है, इसमें आता है बड़ा आ, बड़ा उ और बड़ा आ, बड़ा उ और बड़ी ई, मतलब बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ होता है दीर्घ स्वर। जब आप बड़ा कहोगे फिर आ निकालोगे तो देखो ज्यादा समय लग रहा, तो इनको बोलते हैं दीर्घ स्वर। अब हम लोग बात कर लेते हैं संयुक्त स्वर के बारे में। संयुक्त का मतलब होता है जोड़ा, संयुक्त का मतलब होता है क्या, जोड़ा। अब संयुक्त में बचे क्या, कौन कौन से, देखो आ हो गया, ई हो गया, उ हो गया, री हो गया, बड़ा आ हो गया, बड़ी ई हो गया, बड़ू उ हो गया, बचा क्या क्या, ए, ए, ओ और ओ। मतलब आपसे पूछेगा कि किन अक्षरों को संयुक्त स्वर कहते हैं, तो आपका आंसर होगा ए, ए, ओ और औ को बोलते हैं संयुक्त स्वर। अब मैं आपको बता दूं एक ए, आ, ए, ए, ओ, ओ क्यों बोलते हैं संयुक्त स्वर, तो उनके बारे में पहले आप जान लीजिए क्यों बोलते हैं। तो आपसे क्वेश्चन बनता ये है कि ए जो है किन दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ है, ये संयुक्त स्वर है, तो क्यों कौन दे दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ है, तो आपका आंसर होगा आ प्लस छोटी ई। गाइस ये कंपटीशन में पूछा जाता है, आप बिल्कुल रट लीजिए इनको, यानी आ प्लस ई के संयोग से बनता है ए। अब हम लोग बात कर लेते हैं आई के बारे में, तो आ को ऐसे ही रखिए और ये वाला ए उठा के यहां पे रख दीजिए, तो वो हो जाएगा आई। ठीक उसी प्रकार अगर हम लोग बात कर लें ओ की, तो ओ बनता है जब बोलोगे ओ तो आ प्लस उ, छोटा उ, तो ओ, तो आ प्लस छोटा उ हो गया ओ। उसी प्रकार अगर बड़ा ओ की बात करें तो आ को बरकरार रखिए वैसे ही और ओ को उठा के, ये वाले ओ को उठा के यहाँ, क्योंकि बड़ा बोलते हैं तो छोटा तो उसमें जाहिर सी बात होगा, तो आ प्लस ओ का जो योग होता है उसको बोलते हैं बड़ो ओ, यानी कि ए ए ओ ओ को इसलिए बोलते हैं संयुक्त स्वर। तो ये हो गया स्वर का एक पार्ट फ्रेंड्स। अब मैं आपको बता दूं अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर के बारे में। अगर हम लोग अग्रस्वर की बात करें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस, प्लीज वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए। अग्रस्वर की अगर बात करें तो अग्रस्वर वो स्वर होते हैं जो जबान के अगले भाग से बोले जाते हैं। तो इसके अंतर्गत आते हैं ई, ई, नहीं नहीं, अग्रस्वर की अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत आते हैं ई ई ए ए, सही, ई ई ए और ए, मतलब जो जबान के अगले भाग से बोले जाते हैं उनको बोलते हैं अग्रस्वर, ई ई ए ए, ठीक। अब हम लोग बात कर लेते हैं मध्य स्वर की। मध्य स्वर जो जबान के बीच वाले भाग से बोले जाते हैं, इसके अंतर्गत केवल एक ही स्वर आता है, वो आता है छोटा आ। ये हो गए मध्य स्वर। अब हम लोग बात कर लेते हैं पश्च स्वर। तो God helps those who helps themselves, मतलब आपको देखो ई पता चल गया, ई ई पता चल गया और ए ए पता चल गया और बड़ा छोटा आ पता चल गया, जो बचे वही आप लिख दीजिए। तो बचा क्या क्या, बड़ा आ बचा है, ऊपर से देख के बताइए, छोटू ऊ बचा है, बड़ू ऊ बचा है, ओ बचा है और औ बचा है। तो ये हो गए फ्रेंड्स पश्च स्वर। री को इसमें नहीं रखते हैं, री अब जितना भी वर्गीकरण है वो दस अक्षरों को लेके है, री को नहीं रखते इसमें। तो अग्रस्वर हो गए ई ई ए ए, मध्य स्वर हो गया छोटा आ, पश्च स्वर होते हैं बड़ा आ, उ उ ओ ओ। आपसे पूछ देगा कि मध्य स्वर कौन सा होता है, चार ऑप्शन दे देगा, छोटा आ भी होगा तो आपको छोटा आ पे टिक करना है। उसी प्रकार आपसे पूछ देगा अग्रस्वर, ये इनमें से कोई ऑप्शन दे देगा और कोई अलग दे देगा तो आपको इनमें से छांट कर अलग कर देना है। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग बात कर लेते हैं स्वरों के तीसरे वर्गीकरण के बारे में। स्वरों का जो तीसरा वर्गीकरण है वो है संव्रत, अर्धसंव्रत, विव्रत, अर्धविव्रत। मैंने जो ये trick बनाई है आपको ऐसे ही रटनी है, क्योंकि अगर आप इसको डिसबैलेंस किए तो आपकी जो मेरी trick है वो गड़बड़ हो जाएगी। अर्धसंव्रत, अर्ध संव्रत, पहले तो संव्रत के बारे में जान लेते हैं। संव्रत स्वर होते क्या हैं? संव्रत स्वर वो होते हैं जिसमें थोड़ा सा गोला बन जाए, थोड़ा सा गोला बन जाए, उसको बोलते हैं संव्रत स्वर। संव्रत स्वर के अंतर्गत आते हैं ई ई उ उ री। आपसे कहेगा इसको री इसमें रख लेते हैं। तो संव्रत स्वर कौन कौन से होते हैं, तो आपका आंसर होगा ई ई उ उ री, ई ई उ उ री, बस ऐसे ही रटना, ई ई उ उ री। तो ये हो गया संव्रत। अर्ध संव्रत क्या होता है, जिसमें थोड़ा सा गोला बनता हुआ हमारे मुंह में लगे, तो ये होता है ए। आप जब बोलोगे तो आपका थोड़ा सा मुंह गोल होगा, ए और ओ, तो ये होते हैं अर्ध संव्रत, ठीक है। मतलब संव्रत के अंदर ई ई उ उ री, और जब गालियां देते किसी को तो वैसे ही रट लीजिए आप ई ई उ उ री, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और अर्ध संव्रत की बात करें तो ए और ओ, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं विव्रत के बारे में। क्या होता है विव्रत? विव्रत अक्षर वो होता है जिसमें हमारा मुंह ज्यादा बड़ा खुल जाए। तो जैसे एक ही अक्षर होता है बड़ा आ, मतलब आप जब बड़ा आ बोलोगे तो आपका मुंह बहुत ज्यादा खुल जाएगा, तो उसको बोलते हैं विव्रत। संव्रत हो गया, अर्धसंव्रत हो गया, विव्रत हो गया, अब बचा है अर्धविव्रत। अगर हम लोग अर्ध विव्रत की बात करें तो मैंने आपको पहले बता दिया है, God helps those who helps themselves, मतलब इतने हो गए, बाकी जो बचे इसमें से छांट दो। बचा क्या क्या, ए और औ, मतलब कि ए और औ कौन से अक्षर होते हैं? तो आपका आंसर होगा अर्धविवृत अक्षर होते हैं। गाइस आपसे पूछेगा कि संवृत अक्षर कौन कौन से होते हैं, तो आपसे होगा ई, ई उरी। उसी प्रकार अर्धसंवृत ए और ओ, विवृत बड़ा आ, अर्धविवृत ए और औ। ये हो गया तीसरा वर्गीकरण। बस लास्ट बचा हुआ है स्वरों का चौथा वर्गीकरण। चौथा वर्गीकरण क्या है? चौथा वर्गीकरण है वर्तुल, अवर्तुल और अर्धवर्तुल। मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस, ये लेखपाल और चकबंदी में आने वाला है, प्लीज इसको रट लीजिए। अर्धवर्तुल, मैं आपको trick भी बताऊंगा इसकी रटने की। देखो वर्तुल में तू में है छोटू ऊ, तो छोटू ऊ से शुरू कर दो, उ, उ, ओ और औ। मतलब आपसे कहेगा कि वर्तुल अक्षर कौन कौन से होते हैं। पहले जान लीजिए वर्तुल होते क्या हैं। वर्तुल के अंतर्गत आते हैं होस्टों के आधार पर, मतलब इनको बांटा गया है ओष्टों के बोलने के आधार पर। तो उ, उ, ओ, ओ वो होते हैं वर्तुल अक्षर, और अवर्तुल अक्षर वो होते हैं जैसे आपने अग्रस्वर पढ़ा था वही होते हैं अवर्तुल। इसके अंदर आप अगर अग्रस्वर पीछे देखोगे तो हमने बताया थे ई, ई, ए और ए और ए, मतलब अगर चाहे आप अग्रस्वर कह लो चाहे अवर्तुल कह लो, बात एक ही है। ई, ई, ए, ए कौन से स्वर होते हैं? तो आपका आंसर होगा अवर्तुल। अब बचा क्या? अर्धवर्तुल। अर्धवर्तुल के अंतर्गत आता है सिर्फ और सिर्फ बड़ा आ। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गए वर्तुल, अवर्तुल और अर्धवर्तुल के बारे में। गाइस ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, तो प्लीज इनको सबको आप रट लीजिए, मैंने आपको trick भी बताई है। तो ये था स्वरों का वर्गीकरण। आप स्वर में मैं एक बात और बता दूं, आपसे एग्जाम में पूछेगा कि स्वर का दूसरा नाम क्या है, स्वर को और किस नाम से जानते हैं, तो आपका आंसर होगा स्वर को और दूसरा नाम है अक्ष। स्वर का दूसरा नाम क्या है? अक्ष। तो ये थी स्वरों पे छोटे से टॉपिक पे वीडियो। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, और अगर channel पे नए हो तो channel को subscribe कर बेल आइकन को हिट कीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग और ट्रिकी वीडियो अपलोड करता रहता हूं। Thank you guys, video देखने के लिए आपका दिन शुभ हो।